दोस्तों एक और आपका फिट से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एस किस्टेट पॉइंट बथा आज जो हम डिसकस करने जा रहे हैं वो रहेगा आपका NCRT का पार्ट और उस NCRT के पार्ट में हम जो करेंगे वो 12th क्लास का रिलेशन के ऊपर मैं बेसिकली एक वीडिय सबसे पहले काम आपको रिलेशन पढ़ने के लिए आपको सबसे प्रोड़क्त क्या होता है क्या होता है क्या हम बात करें लेट एंड बी तु इंटरने पीशेट और सेट और पेर का मतलब होता है क्रम से चलने वाला एंड ब्लॉंग्स टू एंड ब्लॉंग्स टू बी एंड बी नोटेट फॉर्ट एंड बी को इंडिकेट करना है तो आप इस पर द्यान दिजिएगा कि ए और बी दो नाने पिटी शेट है तो ए और भी इनको कहा है कि अगर हम बात करेंगे तो आप यहां पर समझ लिए इस तरी किसे से नोट किया जाएगा तो देखिए यहां पर इस तरी किसे से किया जाएगा कि के साथ और एक को लेगे वाई के साथ इसको लेगे y के साथww यानese कि एग दूश्रे के साथ यहां हुआ टो मैं कि भाई करेंगे और यहां पर क्श aired क्रोडक्टल रहेंगा देखर आपको दिया आपको दोनों तरीक से नहीं बता दिया कि इस तरीक से आप इसका कार्टिशन प्रूड़क्त निकाज होते हैं आपको आनी चाहिए यह था कर दोनों तो यहां पर देख़्ेंगे अपको आनी चाहिए यह था कर्दिशन प्रूड़क्त आपको आने चाहिए है अभी आपके पास कोई रिलेशन पूछीगा तो वो इन तीन टाइप से सजए को पुछेगा आपको को सजए इन तीन टाइब को पूशे का लाइस पाइंड आफ कर रेलेसिंस पर लेशन होगा है लेजिए हिंदी में हिसे कहते हैं इंदी में से कहते हैं स्वातुल्द और सम्मित इंड आपका संक्रामक इसे संक्रामक कहते हैं तीसरे वाले को संक्रामक कहते हैं तुल्यता यह रिलेशन है जब भी आपको आपको जब भी बात करेगा तो आपको तीन ही कैटेगरी कुछ एगा क्या वरएगी यह तो आपको क्या होती है निए आपके पास कई सेट दे रहा है और सेट के ऊपर कोई रिलेशन है वो चेक करना है कि वो कौंसा है इन ने बताइए अगर होगा reflexive तो reflexive कि अगर हम बात करेंगे क्या होगा तो समझ लीजिए आपकी यह वाली क्या क्या होता है यदि यहां पर उल्टा होना चाहिए यह होगा फॉर एवरी व्लांग्स टू एक यह यह जाना रहेंगे कि अगर उल्टा है के लिजान चाहिए होना चाहिए यह होना चाहिए यह कैटेगरी थी तो ऐसी कैटेग्रियों को तो बैसिकली आपको इस समझा दूंगा कि किस तरीके चुलता है तो प्रफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्मेंस के देखा जाता है कि माल लीजिए अगर आपके पास एक कोई रिलेशन है तो उसका का सब्सेट होता कोई के आपका आपको समझा दाईगा कि यहां में ने लिया है आपके पास कि इस अ पेरल्ल तू यारी किसका है एक पेरल्ल का पॉल हो लगा हुआ है तो और सेट किसका है इस्टिपलेन सुपर है तो देख लेते हैं मुलाईन की डिवा है किसका है स्ट्राइब एंड वी टियू आपकर पास है आपके रिलेशन जो डिरुखा रिलेशन जो तो डिरुखा अब क्या करेंगे दिखेंगे रिफ्लेक्सिव की बात करेंगे डिफ्लेक्सिव क्या कर रहा है कि अगर L और M अगर parallel हैं तो हमेसा आप समझ दियेगा कि L L के parallel होगी simple है equal होती है अपने आप पे तो L और L long करेगा state line होगे तो देखिए यह state line हो ओके तो या मैं इसे L कह सकता हूँ इसे M कह सकता हूँ कोई problem नहीं है तो यह M हो गया और यह N हो गया तो देखिए L और M दोनों state line बिल्कुल राइट है तो यह reflexive के टेगरी में आता है अगर हम देखिए कि L M parallel है L और M parallel है और M और L कैसे होगी parallel होगी बिल्कुल सही है जब यह इस तरीकिसे है तो यह इस तरीकिसे पास होगी अब मैं तीन लाइन ले लेता हूँ एल पर रहे एम और M parallel है यह तो यह होगा यह तो सकते है कि एक दूसरी के parallel होगा तो यहां पर द्यान दीजिएगा L M और N तीनों किसमें होंगे यह के टेगरी के इस तरीकिसे क्यों को किया जा सकता है अभी मैं आपको एक खुद अपनी तरफ सीक एक ग्रांपल लेता हूँ जैसे माली जी मेरे पास कोई सैट है यहांपर सैट है 12345 और डॉट डोट डोट यहांपर 13 और 14 यहां तक है यह पास कोई सेट है और आपको जो रिलेशन दे रखा है रिलेशन मैंने दे रखा है इसके उपर 3x-y का दे रखा है तो रिलेशन सेट से मुझे एक कोई सेट बनाने को मिल जा रहा है मैं यहां पर एक लेशन सेट सेट बना ओंगा 3x-y is equal to 0, 3x is equal to y तो यहां पर हो गया हूँ अब मैं क्या करा हूँ बारी बारी इसे एक एलिमेंट इससे कुछिए में रखकर एक सेट बना रहा हूं जिसे मुझे रिलेशन सेट तो मैं क्या करा हूँ यहां पर मैंने 1 रखा x की जगे पर तो मुझे y की जगे पर 3 मिला तो मैंने क्या 1 रखा 3 मिला ओके एक बना देखें दूसरा मैंने 2 रखा 6 मिला 3 रखा 9 मिला 4 रखा 12 मिला 4 रखा 12 मिला अब 5 रखा तो यहांपर 15 मिलेगा 15 तो देखें यह 15 जो है आपका किसमे है set में नहीं है तो इस वज़े इस वाले element को मैं नहीं लूँगा तो यहाँ आप देखां अपर रिलेटिफ को देख लेंगे यदि आपके पास ए रिलेटिफ है तरी से तो आप कहेंगे कि आपके पास एक होना चाहिए यहाँ पर यहाँ पर लिखेंगे यौन और नहीं है तो यहाँ पर लिखेंगे 1,1 नहीं है तो यह सीमेट्रिक देख लेते हैं तो यह सीमेट्रिक रहेगा है क्या कहिए कि अगर आपके पास एक टीन है तो आप यहां पर कहेंगे तो यह भी आपका नहीं है यानि कि आपका यह वाली वैल्यू रिलेशन सेट के अंदर होनी चाहिए यानि कि आपका एक कॉमा तीन है तो आपको यानि कि आपका यह लेbel गयूदगीक सेट अ मुझना मिलना चाहिए अब यहां पर देख लेते ही हम स्जीद क्लारव 2 मृट करेंगी तो ऐल्लाव 2 या HOL 2 प्लम्न सुगए यह भी नहीं है यह आपका ट्रांजेटिटी नहीं है और तरीक से आप एक पहर सकते हैं examination portal में आप यहाँ पर देख पाएंगे तो मैंने इसे solve करकी बताया था आपको समझाया था कि इस तरीके से solve करते हैं तो आपको इस तरीके content हमारे चैनल पर बिलेगा इस तरीके content को देखने के लिए आप हमारे चैनल को like देर सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें टेलिग्राम चैनल पर भी follow कर सकते हैं थैंक्यू फोक की बोचेंगे क्तरना पर इस तरीक बाता हैं